कि नमस्कार दोस्तों आज हम एक ऑन रोक प्लांटेशन करने का प्रियतन कर रहे हैं तो अब जैसे जैसे हम करेंगे आप इसे फॉलो करें के अज़र आगी यह हमारा प्लांट है विंड स्वेफ्ट स्टाइल में इसी से रिलेट करता हुआ हमने पहले पत्थर ढूंड आए औ और अब हम कोसिस करेंगे इसको इस पर अच्छे सेटल करनेगी है हम देख रहे हैं कि यह सेटल तो हो गया है लेकिन इसकी जो रूट इस्ट्रेक्चर नीचे का हमको डिस्टर्ब कर रहा है तो हम यह रूट इसकी निकाल देंगे यह जो रूट है इसकी हम यह निकालेंगे क्योंकि यहां पर स्टॉन में आगे टच कर रही है अगर हुआ है हुआ है हुआ है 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 यह नोब कटर से आसानी के साथ निकल जाती है और हम यह जो निकाल रहे हैं क्योंकि हम पॉली हाउस में काम कर रहे हैं तो यह री जनरेट कर जाएगी सब अगर हम एक जड़ काटेंगे तो यहां से हजार जड़ हमें मिलेंगी तो आगे के लिए हमारा यह इस्ट्रेक्चर भी मजबूत होगा और एक बार हम इससे पुट करकर देखते हैं तो आप देखेंगे अभी अच्छे से सेटल हो पा रहा है हाला कि इसका में जो लुक है वो इधर से आ रही है उस हिसाब से हमारा यह पत्थर गलत हो जाता है लेकिन फिर भी हम इसको सेटल करकर देखते हैं कि हमारा दूसरी साइड से कि नहीं हुआ हैं इसका लेखते हैं कि यह हम हैं इसके जो रूट है इसको लेक रहेंगे इसमें डालो गया है वेक तर आदान को बाती का बडिया वाक, के ऌसे को में है तरा मत्त बडिया है तो आप देख पा रहे हैं कि यह लगबख विंट स्वेप्ट स्टाइल में है पेड और लगबग लगबग जो हमने इसकी रूट्स की डारेक्शन देनी है वह हमारी आ गई है कि वीडियो बहुत ज्यादा लंबी ना हो इसको हम सही से एड़ेस्ट करेंगे एक रूट्स को ज